सत्य के साथ। आजकल YouTube की दुनिया में एक गाना बड़ी तेजी से वायरल हो रहा है, जिसने बीते कुछ घंटों में ही एक रिकॉर्ड बना दिया। उस गाने का नाम है father saab. अमित ने मीडिया से बात करते हुए बताया कि father saab के गाने का स्क्रीन प्ले, स्टोरी और कॉन्सेप्ट उन्होंने खुद तैयार किया है। गाने को सिंगर किंग ने अपनी आवाज़ दी है और साथ ही इसे लिखा और कंपोजिशन भी किंग ने ही किया है। गाने का म्यूजिक सिलेक्शन 8 को दिया गया है, जबकि इसका निर्देशन तेजी संधू द्वारा तैयार किया गया है। अब आपको बता दें कि लॉकडाउन में इन्होंने किस तरह से इस गाने की पृष्ठभूमि तैयार की। यूट्यूबर अमित अपनी सफलता का श्रेय अपने माता पिता को देते हैं। अमित बताते हैं, यह father saab गाना मेरा ड्रीम प्रोजेक्ट था। मुझे लगता है कि दुनिया में बहुत ही टैलेंटेड लोग हैं, लेकिन अगर वो यहाँ तक पहुँचे हैं तो उसमें इनके माता पिता की दुआ और कर्म है। ये बहुत बड़ी चीज़ है। उन्होंने उन्हें यहाँ तक पहुँचाया है। उनके दिल में हमेशा ये रहा कि कभी ना कभी तो अपने पापा के लिए गाना बनाऊंगा, जिसमें एक पिता होता क्या है, उसकी अहमियत क्या होती है, उसकी जिम्मेदारियां क्या होती हैं, वो उस गाने में दिखाया जाएगा। लिहाजा बड़ी ही खूबसूरती से इस गाने में अमित ने अपने पिता के उस स्वरूप को देश दुनिया को दिखाया। लॉकडाउन में उनके दोस्तों के पिताजी का निधन हो गया। उस समय उन्हें लगा कि क्यों ना उन्हें एक ट्रिब्यूट दिया जाए और प्रेरित कर सकूं अपने दोस्तों को कि वह भी आगे बढ़ें। उत्तर प्रदेश से ताल्लुक रखने वाले अमित कहते हैं कि आज वो जो कुछ भी है दर्शकों के कारण है। father saab की सफलता के पीछे उन्होंने अपनी पूरी टीम को सहयोगी बताया। साथ ही उन्होंने दर्शकों का खास जिक्र किया। उन्होंने कहा कि आज यह गाना नंबर 1 पर ट्रेंड कर रहा है, इसमें दर्शकों का सहयोग शामिल है। father saab की इस सफलता पर आप भी सबक लीजिए, क्योंकि टैलेंट हिंदुस्तान के गली गली में छिपा हुआ है। ज़रूरत आज इस तरह के प्लेटफॉर्म पर अपनी प्रतिभा को निखारने का है। आप में भी अगर लिखने की, गाने की, अगर फिल्म बनाने की या सोशल मीडिया में तरह तरह के प्लेटफॉर्म पर अपनी प्रतिभा को दिखाने की इच्छा है तो अपनी इच्छाओं को इसी तरह से Amit bhadana के तरह रंग दीजिए, उड़ान दीजिए, क्योंकि कब कौन Amit bhadana बनकर लोकप्रिय हो जाए सोशल मीडिया में कोई नहीं जानता। Bureau report, TV news virus. सत्य के साथ।